Sunbeams का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Sunbeams जो है वो सनबीम का प्लूरल होता है, यानी कि एक से ज़्यादा सनबीम को हम Sunbeams कहते हैं। और सनबीम का अर्थ होता है सूर्य किरण, जीवनानंद बच्चा, खुशमिजाज मनुष्य या सूर्य की किरण, यानी कि सूरज की जो किरण होती है उसे भी सनबीम कहा जाता है। इसके अलावा कोई खुशमिजाज आदमी या व्यक्ति होता है या कोई बच्चा होता है तो उसको भी हम सनबीम कहते हैं। एक से ज़्यादा को Sunbeams कहा जाता है। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि सूरज की किरणें शिराओं में उल्लास से दौड़ते रक्त को भेजती हैं, तो आप कहेंगे the sunbeams send the blood running gaily through the veins. The sunbeams send the blood running gaily through the veins. या अगर आप ये कहना चाहें कि मैं सूरज की किरणों को पेड़ों और फूलों को रोशन करते हुए देखता हूं, तो आप कहेंगे I see the sunbeams lighting the trees and the flowers. I see the sunbeams lighting the trees and the flowers.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।